बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि लोगों से अटैच कैसे ना होए, ये जो मोह होता है ना लोगों का मोह, इससे हम कैसे छुटकारा पाए। दोस्तों, कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है या कोई भी साइंस ही नहीं है जिससे आप ऐसे मोह से छुटकारा पा पाओ। मोह से छुटकारा पाने के लिए आपको स्पिरिचुअल बनना पड़ेगा, स्पिरिचुअलिटी के रास्ते पे चलना पड़ेगा, समझना पड़ेगा कि इस दुनिया की हर चीज़ टेम्परेरी है। हम भी टेम्परेरी हैं, हमारे रिश्तेदार भी टेम्परेरी हैं, हमारी वस्तुएं, कलेक्शंस, मटेरियल्स, शौक सब टेम्परेरी हैं। जो आया है वो जाएगा, सबसे बड़ा सच ये है। जो चीज़ आई है, जो इंसान आया है, उसने जाना ही जाना है। तो जब भी आप किसी इंसान से इंटरेक्ट कर रहे हो, प्यार कर रहे हो, उनकी क्रेविंग कर रहे हो, तो आपको वो बैक ऑफ the mind ये बात पता होनी चाहिए कि ये सब टेम्परेरी है भैया, एक दिन ये सब चले जाएंगे, मैं भी चले जाऊंगा, अकेले ही पैदा हुआ था अकेले ही मर जाऊंगा। इस तरीके से अगर आप अपने आप को रियलिटी से और स्पिरिचुअलिटी से कनेक्ट कर पाओगे तो ये ATTACHMENT कम हो पाएगी, जो कि एक आम आदमी के बस की बात नहीं है ऑब्वियसली। तो अब हमें क्या करना चाहिए? कुछ नहीं करना आपने। पहली बात तो जो मैंने आपको ये बात समझाई, बैक ऑफ the mind कोशिश करना ये बात अपने दिमाग में रखो। दूसरी बात है कि जब भी आप किसी से किसी रिलेशनशिप में आते हो, चाहे वो दोस्ती है, प्यार है, चाहे वो खून के रिश्ते हैं, धीरे धीरे आप उनसे अटैच होते हो, उनकी अच्छाइयाँ नज़र आती हैं, वो आपकी मदद करते हैं, आप उनकी मदद करते हो, दोनों एक दूसरे के साथ खड़े रहते हो, एक दूसरे का साथ निभाते हो, धीरे धीरे ATTACHMENT बिल्ड हो जाता है। उसको आप रोक नहीं सकते। क्या गाली दोगे उनको, लड़ाई करोगे उनसे ATTACHMENT कम करने के लिए? नहीं करोगे, प्यार ही करोगे ना, प्यार के बदले प्यार दोगे और धीरे धीरे ATTACHMENT बढ़ते चले जाएगा। ऐसे ही बहुत गहरी दोस्ती भी डेवलप हो जाती है। तो अगर आप मुझसे पूछो कि ATTACHMENT कैसे हटाऊं, तो मैं कहूंगा कि रिश्ते ही मत बनाओ यार, बिल्कुल अकेले रहो, जो मिनिमम रिश्ते मिले हैं इस दुनिया में उन्हीं को निभाते रहो, उनसे ATTACHMENT करते रहो, एक्स्ट्रा ATTACHMENT बिल्ड करो ही मत। आपको एक इंसिडेंट बताता हूं। मेरे मामा हैं, उनके पास एक कुत्ता था, 10 12 13 साल वो कुत्ता उनके पास रहा। इतना प्यार वो उस कुत्ते को करते थे और वो कुत्ता उनको करता था कि लोग अपने बच्चे से प्यार नहीं कर पाते। आप उनके पास रह के देखो तो उस कुत्ते का जो उनके लिए प्यार था ना, मतलब किसी का भी दिल पिघल जाएगा वो प्यार देख के। कुत्तों की लाइफ बहुत ज्यादा तो होती नहीं है, 12-13 साल की उम्र में वो कुत्ता गुजर गया। अब जायज सी बात है कि बिल्कुल जैसे अपना बच्चा मर गया हो ऐसी फीलिंग आई और लोग बहुत, बहुत परेशान हुए, बहुत डिप्रेशन में गए। मैंने उनको सलाह दी, मैंने कहा आप एक दूसरा कुत्ता ले आओ। उन्होंने मुझसे एक यही बात बोली, उन्होंने कहा इतनी ATTACHMENT हमें इससे थी, सालों इसे भुलाने में लगेंगे, अब हम एक नई ATTACHMENT बिल्ड नहीं करना चाहते। फिर वही ATTACHMENT बिल्ड करो, वो फिर वही प्यार और फिर उसको खोने का गम। उससे ये बात सीखने को मिलती है कि भैया जितने लोगों से प्यार करोगे उतनी ही ATTACHMENT होगी, उतना ही उनको छोड़ने का गम भी होगा।
ATTACHMENT ऐसी है जैसे फेविक्विक लगा ली हो ना अपनी स्किन पे, पूरी भर भर के लगा ली हो और उस स्किन को दूसरी स्किन के पैच से जोड़ दिया हो। एक उंगली पे फेविक्विक लगा के दूसरी उंगली से बिल्कुल चिपका दी हो। ये होती है ATTACHMENT. इसको आप रोक नहीं सकते, लेकिन जब ये निकलेगा, जब ये जोड़ निकलेगा तो आपकी स्किन पूरा मांस फट जाएगा, खूनम खून हो जाएगा। जब भी आप जिस इंसान से अटैच होते हो उससे दूर होते हो तो ये परेशानी आना स्वाभाविक है। आपका दिल भी टूटेगा, आपको सालों लग जाएंगे उनसे अलग होने में या उस चीज को एक्सेप्ट करने में। दूसरी बात, ATTACHMENT से एक्सपेक्टेशंस भी बढ़ती हैं, दुख भी ज्यादा निकलता है, लड़ाइयां भी ज्यादा होती हैं। ATTACHMENT बेसिकली इस दुनिया की सबसे अच्छी और बुरी चीज है। दुनिया में रहने के लिए, खुश रहने के लिए ATTACHMENT जरूरी है, ताकि आपको फील हो कोई आपको प्यार कर रहा है, आपके साथ है। लेकिन जब ATTACHMENT से अलग होना पड़ता है, जब लोगों से अलग होना पड़ता है, जब उनसे लड़ाई हो जाती है, कुछ भी होता है, तो वो ATTACHMENT ही सबसे ज्यादा पेन आपको देती है। तो मैं तो यही सलाह दूंगा, ATTACHMENT बहुत कम लोगों से रखें, हर किसी इंसान से ATTACHMENT बिल्ड ना करें। जितनी कम ATTACHMENT रखोगे उतना ही कम दुख निकलेगा। आप मुझसे कहोगे ATTACHMENT कम कैसे करूं, तो भैया कम मत करो, जिससे अटैच्ड हो अटैच्ड ही रहो, उनसे प्यार करो। ATTACHMENT कम करोगे मतलब आप उनको इग्नोर करोगे, तो ऐसा आपने नहीं करना है। जिनसे अटैच्ड हो अटैच्ड रहो, उनके साथ हमेशा खड़े रहो। सिर्फ आपको ये होना चाहिए कि मैं हमेशा उस इंसान के साथ खड़ा हूं, उनको प्यार करता हूं, उनकी, उनको किसी चीज़ की कमी नहीं होने देता हूं, उनकी ज़रूरत के टाइम पे खड़ा हूं। उसके बाद जब आप उस इंसान से अलग होते हो, या तो मौत की वजह से, किसी भी वजह से, आपके अंदर रिग्रेट नहीं होना चाहिए कि मैंने उनका अच्छे से नहीं किया, मैं हमेशा उनके साथ खड़ा था। ATTACHMENT दुख देगी, लेकिन वो रिग्रेट कि मैं इस इंसान से अटैच था तो भी कुछ कर नहीं पाया, इनके लिए मैंने कुछ नहीं किया, वो नहीं होना चाहिए। तो जो जो भी आपके प्यारे जन हैं उनका बहुत अच्छे से ख्याल रखो, ATTACHMENT बिल्ड होने दो। जब वो चले जाएंगे आपके मन में सिर्फ ये होना चाहिए कि हमने बहुत अच्छे दिन साथ निभाए। उनकी मेमोरीज को हमेशा अपने दिल में अलाइव रखना। वो तो नहीं रहे लेकिन उनकी मेमोरीज तो है ना, उनको अटैच रखो अपने दिल में, उनको जिंदा रखो। मेमोरीज भी इक्विवेलेंट है उस इंसान के होने के, दिल में जिंदा रखो उनको। तो ATTACHMENT हटाने का कोई तरीका नहीं है। ATTACHMENT कम से कम लोगों से रखें, बैक ऑफ द माइंड ये बात रखें कि हर इंसान टेम्परेरी है, उन्होंने चले जाना है। और दूसरी बात, जब कोई इंसान चले जाता है उनकी मेमोरीज को हमेशा अपने दिल में अलाइव रखें, अच्छी मेमोरीज को, और उनको याद करते रहें बस। Thank you.